नमस्कार, VKBNews के खास पेशकश DESHPRADESH दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ओमिक्रॉन के मामले बढ़ते जा रहे हैं, पर लोग लापरवाही करते जा रहे हैं। मुंबई में धारा 144 लागू होने के बावजूद समुद्र के किनारे जिस तरह से लोग नजर आ रहे हैं, उसे देख नहीं लगता कि महामारी को लेकर उनमें कोई भी खौफ है। इसी बीच मुंबई में वर्सोवा पुलिस ने एक 25 साल के एक्ट्रेस को गिरफ्तार कर लिया है। एक्ट्रेस पर अपने घर में काम करने वाली नाबालिग बच्ची के साथ मारपीट का आरोप है। वहीं मुंबई की महापौर किशोरी पेडनेकर की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। राज्य के गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल ने कहा कि धमकी देने वाले की तलाश में पुलिस जुटी हुई है और उसे कड़ी सजा दी जाएगी। उधर राकांपा अध्यक्ष शरद पवार ने कहा कि अभी भी समाज के कई वर्गों को लगता है कि उन्हें सम्मान से जीवन जीने का अधिकार नहीं है। यदि उन्हें ऐसा लगता है कि हमें उनकी शिकायतों को दूर करने की कोशिश करनी चाहिए। इसके अलावा विधानसभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने म्हाडा की भर्ती परीक्षा रद्द होने पर राज्य सरकार पर हमला बोला है। फडणवीस ने कहा कि महाविकास आघाड़ी सरकार एक भर्ती परीक्षा भी ठीक से आयोजित नहीं कर पा रही है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
देश के कई राज्यों से कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामले लगातार सामने आ रहे हैं, लेकिन लोग अब भी लापरवाही बरत रहे हैं। इसकी ताज़ा तस्वीर मुंबई में देखने को मिली है। धारा 144 लागू होने के बावजूद हजारों की संख्या में लोग समंदर के किनारे घूमते नजर आए। गिरगांव चौपाटी पर रविवार को छुट्टी के दिन बीच पर हजारों लोग दिख रहे थे। चिंता की बात यह है कि कई लोग बिना मास्क के भी घूम रहे थे। ऐसा लग रहा था कि मानो किसी को कोरोना की कोई परवाह न हो। बता दें कि मुंबई में अब तक ओमिक्रॉन के 17 नए मामले मिले हैं। कोरोना के दूसरे वेरिएंट के मुकाबले ये काफी तेजी से फैलता है। राज्य सरकार इसे लेकर गंभीर है। लोगों से सतर्कता बरतने की अपील की जा रही है। इसी के मद्देनजर पुलिस ने शुक्रवार को मुंबई में आपराधिक दंड संहिता की धारा 144 लागू कर दी थी, जिसके अगले दो दिनों के दौरान रैलियों और प्रदर्शन पर रोक लगाई गई थी। आदेश शनिवार और रविवार को 48 घंटों तक लागू रहा। आदेश में कहा गया था कि उल्लंघनकर्ताओं को भारतीय दंड संहिता की धारा 188 और अन्य कानूनी प्रावधानों के तहत सजा दी जाएगी, लेकिन लोग इसके बावजूद आदेश की धज्जियां उड़ा रहे थे। इस बीच देश में ओमिक्रॉन के मामले की संख्या बढ़कर 38 हो गई है। रविवार को दर्ज किए गए सभी मामलों में मरीजों ने विदेश यात्रा की थी।
मुंबई में वर्सोवा पुलिस ने एक 25 साल की एक्ट्रेस को गिरफ्तार कर लिया है। एक्ट्रेस पर अपने घर में काम करने वाली नाबालिग बच्ची के साथ मारपीट का आरोप लगा है। पुलिस को दर्ज कराई गई शिकायत में इस एक्ट्रेस पर बच्ची के कपड़े उतरवाकर उसे टॉर्चर करने का आरोप है। बताया गया कि वक्त पर काम पूरा नहीं होने से नाराज एक्ट्रेस घर में काम करने वाली छोटी बच्ची के साथ मारपीट किया करती थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक एक्ट्रेस इंडस्ट्री में अभी स्ट्रगल कर रही हैं और उन्होंने कई मौकों पर यह कहा है कि बच्ची ठीक से काम नहीं किया करती थी। हाल ही में बच्ची की तरफ से शिकायत दर्ज कराई गई है कि एक्ट्रेस ने न सिर्फ उसे टॉर्चर किया बल्कि जबरन उसके कपड़े उतरवाकर वीडियो और फोटो भी लिए। हालांकि इससे पहले कभी भी इस नाबालिग बच्ची ने प्रताड़ित करने की शिकायत नहीं की थी, यह पहली बार है। रिपोर्ट की माने तो एक्ट्रेस ने गुस्से में आकर बच्ची को सैंडल से बुरी तरह से पीटा है। इस पिटाई के कारण उसके सर से खून बहने लगा और उसे इलाज के लिए अस्पताल ले जाना पड़ा। बताया गया है कि जब बच्ची की बहन ने सिर पर चोट के निशान देखे तो उससे पूछताछ की और फिर उसने अपनी पूरी कहानी सुनाई। बच्ची की बहन फौरन उसे लेकर पुलिस स्टेशन पहुंची, जहां आरोपी एक्ट्रेस के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई गई। मुंबई की महापौर किशोरी पेडनेकर की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। राज्य के गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल ने कहा कि मामले में पुलिस आरोपी की तलाश में जुटी हुई है और उसे कड़ी सजा दी जाएगी। बता दें कि भाजपा नेता आशीष शेलार से चल रहे विवाद के बीच पेडनेकर को एक पत्र भेजा गया था, जिसमें उन्हें और उनके परिवार को जान से मारने की धमकी दी गई थी। ये पत्र मराठी भाषा में है। इसे उनके मेल बॉक्स में डाला गया था और इसमें कोई सील भी नहीं है। इसे भेजने वाले ने इसमें काफी अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया है और ये कहा है कि अगर वह दादा के साथ उलझी तो इसके गंभीर नतीजे होंगे। पत्र को पनवेल, रायगढ़ जिले से पोस्ट किया गया है। महापौर ने कहा कि इस तरह की धमकियों से कतई नहीं डरने वाली। उन्हें पिछले वर्ष दिसंबर में भी टेलीफोन पर जान से मारने की धमकियां दी गई थी। ताजा मामले में पेडनेकर की शिकायत के आधार पर भायखला पुलिस एफआईआर दर्ज कर पुलिस छानबीन कर रही है। वलसे पाटिल ने कहा कि राज्य सरकार की ओर से पेडनेकर को सुरक्षा मुहैया करा दी गई है। आरोपी की तलाश की जा रही है। इसके पीछे जो होगा उसे कड़ाई से निपटा जाएगा। ये पहली बार नहीं है जब पेडनेकर को इस तरह की धमकी दी गई है। पिछले साल भी महापौर को फोन पर जान से मारने की धमकी मिल चुकी है। राकांपा की ओर से शरद पवार के इक्यासीवें जन्मदिन पर वर्ली के नेहरू सेंटर में कार्यक्रम मनाया गया। इस मौके पर पवार ने राकांपा के ऐप का उद्घाटन किया। इस मौके पर पवार ने कहा कि अभी भी समाज के कई वर्गों को लगता है कि उन्हें सम्मान से जीवन जीने का अधिकार नहीं है। यदि उन्हें ऐसा लगता है कि हमें उनकी शिकायतों को दूर करने की कोशिश करनी चाहिए। उन्होंने एक घटना का उल्लेख किया। बताया कि मैं एक बार मराठवाड़ा के दौरे पर था। औरंगाबाद में बंजारा समाज से आने वाले कवि मोतीलाल राठौड़ से मिला था। मैंने उनसे पूछा कि आप क्या सोच रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं आप लोगों के विरुद्ध सोच रहा हूँ। फिर मैंने उनसे पूछा कि आपका क्या मतलब है, तो उन्होंने एक पाथरवट नाम की कविता सुनाई। कविता में लिखा था कि हमने छन्नी और हथौड़े से पत्थर को मूर्ति में बदल दिया। इसके बाद उस मूर्ति को देखने के लिए पूरा गांव आया। गांव वालों ने उत्साह से मूर्ति को मंदिर में स्थापित किया, लेकिन दलित होने के कारण हमें मंदिर में प्रवेश नहीं मिला। मुझे समाज की इस व्यवस्था को खत्म करना है। पवार ने कहा कि इस तरह की कविता सुनने के बाद रात को नींद नहीं आई। हमें लगा कि हम अपराधी हैं।
भले ही हम में कुछ हो या नहीं, लेकिन हम उस समाज के प्रतिनिधि हैं। हमारे समाज ने वंचितों और शोषितों पर जो अन्याय किया है उसको दूर करने के लिए हम सभी को प्रयास करना चाहिए। विधानसभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने म्हाडा की भर्ती परीक्षा रद्द होने पर राज्य सरकार पर हमला बोला है। फडणवीस ने कहा कि महाविकास आघाड़ी सरकार एक भर्ती परीक्षा भी ठीक से आयोजित नहीं कर पा रही है। सरकार परीक्षा घोषित करती है, लेकिन प्रश्न पत्र लीक होने के चलते परीक्षा को रद्द कर दिया जाता है। स्वास्थ्य विभाग की भर्ती परीक्षा तीन बार स्थगित करनी पड़ी थी। भर्ती परीक्षा में बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार हो रहा है। उन्होंने इस मामले की सीबीआई से जांच कराने की मांग की है। फडणवीस ने कहा कि सरकार को म्हाडा का भर्ती परीक्षा का प्रश्न पत्र लीक करने की कोशिश करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। सरकार को जवाबदेही तय करनी चाहिए कि इसके लिए दोषी कौन है। वहीं प्रदेश के गृह निर्माण मंत्री जितेंद्र आव्हाड ने दावा किया है कि म्हाडा की भर्ती परीक्षा का पेपर लीक नहीं हुआ है। परीक्षा आयोजित करने की प्रक्रिया में गोपनीयता भंग जरूर हुई है, इसलिए परीक्षा स्थगित करने का फैसला लिया गया है। आव्हाड ने कहा कि परीक्षा आयोजन करने का ठेका जिस सॉफ्टवेयर कंपनी को दिया गया था, उसके मालिक के लैपटॉप से प्रश्न पत्र मिले थे। इसके चलते परीक्षा रद्द करने का फैसला लिया गया है। आव्हाड ने कहा कि मैं अभ्यर्थियों से परीक्षा टालने को लेकर माफी मांगता हूं। म्हाडा की ओर से अभ्यर्थियों की परीक्षा फीस वापस कर दी जाएगी। साथ ही अगली बार होने वाली परीक्षा के लिए उनसे परीक्षा फीस नहीं वसूली जाएगी।
बाबा विश्वनाथ मंदिर का कायाकल्प हो चुका है। जिस मंदिर में श्रद्धालुओं के लिए पैर रखने तक की जगह नहीं होती थी, वहां अब सुकून के साथ श्रद्धालु समय गुजार सकेंगे। धाम का मंदिर चौक क्षेत्र अब इतना विशाल है कि यहां दो लाख श्रद्धालु खड़े होकर दर्शन पूजन कर सकेंगे। इसी बीच शिवसेना के राज्यसभा सांसद संजय राउत के खिलाफ दिल्ली में मामला दर्ज किया गया है। एक भाजपा नेता ने भाजपा कार्यकर्ताओं के खिलाफ आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल करने और उन्हें धमकाने का आरोप लगाया है। वहीं असदुद्दीन ओवैसी के एक नेता ने वसीम रिजवी को लेकर विवादित बयान दिया है। मुरादाबाद महानगर के अध्यक्ष वकील रशीद ने कहा है कि जो भी वसीम रिजवी को जूता मारेगा उसे 11 लाख रुपए इनाम दिया जाएगा। उधर पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने कहा है कि पत्नी की जानकारी के बिना उनके कॉल रिकॉर्ड करना निजता के अधिकार का हनन है और इसी तरह के मामलों को किसी भी सूरत में प्रोत्साहित नहीं किया जाना चाहिए। इसके अलावा बिहार के हाजीपुर में एक श्रम अधिकारी ने हद कर दी। काली कमाई के नोटों से उसने बोरों और बैगों में भरकर रखा। देश के इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बन रही आप हमारे साथ।
जिस विश्वनाथ मंदिर में श्रद्धालुओं के लिए पैर रखने तक की जगह नहीं होती थी, वहां अब सुकून के साथ श्रद्धालु समय गुजार सकेंगे।
धाम का मंदिर चौक क्षेत्र अब इतना विशाल है कि यहाँ दो लाख श्रद्धालु खड़े होकर दर्शन पूजन कर सकेंगे। इसके चलते अब सावन के सोमवारों महाशिवरात्रि के दौरान शिव भक्तों को दिक्कत नहीं होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यह संसदीय क्षेत्र है। श्री काशी विश्वनाथ मंदिर का यह क्षेत्रफल पहले 3000 वर्ग फीट था। लगभग 400 करोड़ रुपए की लागत से मंदिर के आसपास की 300 से ज्यादा बिल्डिंग को खरीदा गया। इसके बाद 5 लाख वर्ग फीट से ज्यादा जमीन में लगभग 400 करोड़ रुपए से ज्यादा की कीमत से निर्माण किया गया। हालांकि निर्माण कार्य अभी जारी है। इसमें प्रमुख रूप से गंगा व्यू गैलरी, मणिकर्णिका, जलासेन और ललिता घाट से धाम आने के लिए प्रवेश द्वार और रास्ता बनाने का काम है। गौरतलब है कि धाम के लिए खरीदे गए भवनों को नष्ट करने के दौरान 40 से अधिक मंदिर मिले। उन्हें विश्वनाथ धाम प्रोजेक्ट के तहत नए सिरे से संरक्षण किया गया है। इस तरह काशी में मोदी के ड्रीम प्रोजेक्ट विश्वनाथ धाम को 800 करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत से बनाया गया है। इसमें श्रद्धालुओं की सुविधाओं का विशेष ध्यान रखा गया है। प्राचीन मंदिर के मूल रूप स्वरूप को बनाए रखते हुए पाँच लाख सत्ताईस हजार वर्ग फीट से ज्यादा क्षेत्र को विकसित किया गया है। विश्वनाथ धाम अब लोगों के लिए लोकार्पित हो चुका है। देश भर से आए हुए 2500 संत महंत धर्माचार्य व आध्यात्मिक गुरु इसके साक्षी बने। शिवसेना के राज्यसभा सांसद संजय राउत के खिलाफ दिल्ली में मामला दर्ज किया गया है। भारतीय जनता पार्टी के एक नेता ने संजय राउत पर टेलीविजन पर प्रसारित एक इंटरव्यू के दौरान भाजपा कार्यकर्ताओं के खिलाफ आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल करने और उन्हें धमकाने का आरोप लगाया है, जिसके बाद शिवसेना नेता के खिलाफ दिल्ली में मामला दर्ज किया गया। अधिकारियों ने बताया कि भाजपा महिला मोर्चा की राष्ट्रीय महासचिव दीप्ति रावत भारद्वाज द्वारा 9 दिसंबर को दिल्ली के मंडावली थाने में दर्ज कराई गई शिकायत के आधार पर एफआईआर दर्ज की गई है। दीप्ति रावत भारद्वाज ने अपनी शिकायत में आरोप लगाया है कि 9 दिसंबर को एक मराठी समाचार चैनल पर प्रसारित एक इंटरव्यू के दौरान शिवसेना सांसद संजय राउत ने भाजपा कार्यकर्ताओं के खिलाफ अपशब्द बोलते हुए हैरान कर देने वाले बयान दिए। उन्होंने आरोप लगाया कि संजय राउत ने भाजपा कार्यकर्ताओं को जान से मारने की धमकियां दी और आपत्तिजनक भाषा का भी इस्तेमाल किया। अपना पक्ष पेश करते हुए संजय राउत ने कहा कि मेरे खिलाफ जो एफआईआर राजनीतिक कारणों से रजिस्टर किया गया है ताकि मेरी आवाज को दबाया जा सके, यह मेरी पार्टी को बदनाम करने की साजिश है, क्योंकि मेरे खिलाफ सीबीआई, IT, ED का प्रयोग नहीं किया जा सका। मैं सांसद हूं और मेरे खिलाफ झूठा एफआईआर करना ठीक नहीं है।
शिया सेंट्रल वक्फ बोर्ड के पूर्व चेयरमैन वसीम रिजवी ने बीते दिनों हिंदू धर्म अपना लिया है। उनका नाम अब जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी हो गया है। उन्होंने गाजियाबाद के डासना मंदिर में यति नरसिंहानंद सरस्वती के सामने हिंदू धर्म अपनाया। इस मौके पर वसीम रिजवी ने कहा था कि मुझे इस्लाम से बाहर कर दिया गया है। हमारे सिर पर हर शुक्रवार को इनाम बढ़ा दिया जाता है। ऐसे में मैं सनातन धर्म अपना रहा हूँ। हिंदू धर्म अपनाने के बाद उन्होंने खुशी जताई थी। अब हैदराबाद से सांसद असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिमीन के नेता ने वसीम रिजवी को लेकर विवादित बयान दिया है। मुरादाबाद महानगर के अध्यक्ष वकील रशीद ने कहा कि जो भी वसीम रिजवी को जूता मारेगा उसे 11 लाख रुपए इनाम दिया जाएगा। इसका वीडियो वायरल हो रहा है, जिससे खलबली मच गई है। वकील रशीद ने आरोप लगाया है कि वसीम रिजवी एक साजिश के तहत हिंदुओं और मुस्लिमों के बीच फसाद करना चाहता है। उनके पाकिस्तानी एजेंट होने का भी अंदेशा है। ऐसे में इसकी निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। वकील रशीद ने आशंका व्यक्त करते हुए कहा कि अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं, कहीं यह इसी को लेकर कोई नई चाल तो नहीं है। उन्होंने कहा कि चुनाव में ध्रुवीकरण की साजिश रची जा रही है। रिजवी के खिलाफ कई जगह आपराधिक मुकदमे भी दर्ज है, जिससे बचने के लिए वह विवादित बयान देते रहते हैं। जो इस्लाम धर्म का नहीं हुआ वह हिंदू धर्म का क्या होगा। पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने यह स्पष्ट कर दिया है कि पत्नी की जानकारी के बिना उनके कॉल रिकॉर्ड करना निजता के अधिकार का हनन है और इस तरह के मामलों को किसी भी सूरत में प्रोत्साहित नहीं किया जाना चाहिए। पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने फैमिली कोर्ट द्वारा रिकॉर्डिंग को सबूत के तौर पर स्वीकार करने के निर्णय को खारिज करते हुए यह अहम टिप्पणी की है। याचिका में महिला ने बताया कि उसके और उसके पति के बीच पिछले काफी समय से विवाद चल रहा है। इसी बीच विवाद के चलते पति ने साल 2017 में बठिंडा की फैमिली कोर्ट में तलाक के लिए केस फाइल किया था। इस बीच पति ने मेरे और अपने बीच की बातचीत की रिकॉर्डिंग भी सबूत के तौर पर पेश की थी। फैमिली कोर्ट ने मोबाइल फोन पर रिकॉर्ड की गई कॉल पर सबूत मानते हुए उसे स्वीकार भी कर लिया, जो नियमों के मुताबिक सही नहीं है। हाईकोर्ट ने मामले की सुनवाई करते हुए हैरानी जताई कि कैसे कोई व्यक्ति किसी की निजता के अधिकार का हनन कर सकता है। कोई भी पति अपने जीवन साथी के साथ फोन पर की गई बातचीत को बिना उसकी मंजूरी के रिकॉर्ड नहीं कर सकता है। अगर पति ऐसा करता है तो यह निजता के अधिकार का हनन माना जाएगा। कोर्ट ने कहा, जीवन साथी के साथ फोन पर की गई बातचीत को बिना उसकी मंजूरी के रिकॉर्ड करना निजता के अधिकार के हनन का मामला बनता है। हाईकोर्ट ने फैमिली कोर्ट में पेश किए गए पति के सबूत पर जमकर फटकार लगाई।
बिहार में भ्रष्ट अधिकारियों पर लगातार कार्रवाई की जा रही है। विजिलेंस के निशाने पर जब हाजीपुर के श्रम अधिकारी दीपक कुमार चढ़े तो उनके होश तब उड़ गए जब बिना मौका दिए निगरानी की टीम अचानक छापा मारने उनके घरों पर चढ़ गई। जब छापेमारी शुरू हुई तो बैग और बोरों में ठुसे हुए कैश निकालने लगे। गिनती के लिए मशीन मांगनी पड़ी। हाजीपुर के श्रम अधिकारी दीपक कुमार शर्मा ने काली कमाई के नोटों को बोरे और बैगों में भरकर रखा था। यही नहीं, अधिकारी दीपक कुमार ने पत्नी और बेटे के नाम पर नौ प्लॉट भी खरीद कर रखा था। वही कैश को बेटी के मेडिकल में एडमिशन के लिए खर्च करने की योजना का खुलासा हुआ है। पूछताछ में दीपक कुमार ने कहा कि वह अपनी बेटी को डॉक्टर बनाना चाहते थे। मेडिकल में एडमिशन के लिए काफी पैसे लगते हैं, इसलिए सोचा था इसी से जमा कर देंगे। दीपक कुमार शर्मा की तैनाती कैमूर में भी हो चुकी थी। मोहनिया चेक पोस्ट पर मैजिस्ट्रेट के तौर पर अतिरिक्त प्रभार उनके पास रहा। यहीं से मोटी कमाई की आशंका जताई जा रही है। दीपक कुमार को जमीन जायदाद का भी शौक रहा। इनके परिवार में कुल 11 प्लॉट खरीदे गए, जिसमें दो प्लॉट दीपक कुमार के नाम पर है, जबकि नौ प्लॉट बेटे और पत्नी के नाम से इन्होंने खरीदे थे। पटना, मोतिहारी, जहांगीर, राजगीर में ये प्लॉट खरीदे गए थे। राज्य सरकार के अधिकारियों व कर्मचारियों को प्रत्येक साल अपनी चल अचल संपत्ति का ब्यौरा देना होता है, लेकिन दीपक कुमार कई संपत्तियों की जानकारी छुपाते रहे। इस बार निगरानी के रडार पर चढ़ गए।
दुनिया से आ रही खबरों में आज राहत ही नहीं, खुशखबरी भी है, खासकर भारत के लिए। भारत की हरनाज संधू ने ब्रह्मांड सुंदरी का ताज अपने नाम कर लिया है। सत्तरवां मिस यूनिवर्स पेजेंट इस साल 12 दिसंबर को इजराइल में हुआ। वहीं कोरिया के शोधकर्ताओं ने ओमिक्रॉन वेरिएंट की पहचान के लिए मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक टेक्नोलॉजी विकसित किया है। इससे 20 मिनट में पता चल जाएगा कि व्यक्ति वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित है या नहीं। इसी बीच परेशान करने वाली खबर यह है कि सबसे पहले जिसने कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट की पहचान की थी, उसकी जान पर बन आई है। सुरक्षा व्यवस्था बढ़ाने के साथ ही धमकी भरे पत्र की पड़ताल की जा रही है। तो इटली का एक द्वीप आज भी अभिशप्त माना जाता है। इस पर लाखों लोगों को जिंदा जलाए जाने का दावा किया जा रहा है। उधर अमेरिका का मशहूर मिलिट्री एयरबेस एरिया 51 एक बार फिर सुर्खियों में है। एक व्यक्ति ने यहां से प्लेन चुराने की कोशिश की क्योंकि वह एलियंस को देखना चाहता था। दुनिया भर की इन खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
साउथ अफ्रीका और पराग्वे को पीछे छोड़ते हुए भारत की हरनाज संधू ने ब्रह्मांड सुंदरी का ताज अपने नाम कर लिया। संधू की ताजपोशी इस कार्यक्रम में मेक्सिको की पूर्व मिस यूनिवर्स 2020 एंड्रिया मेजा ने की। सत्तरवां मिस यूनिवर्स पेजेंट इस साल 12 दिसंबर को इजराइल में हुआ। इस प्रतियोगिता के प्रिलिमिनरी स्टेज में 75 से ज्यादा खूबसूरत और प्रतिभाशाली महिलाओं ने भाग लिया था, लेकिन टॉप थ्री में तीन देशों की महिलाओं ने जगह बनाई। इसमें से एक भारत की हरनाज संधू भी रही।
इस समारोह का हिस्सा बनने भारत से दिया मिर्जा भी पहुंची। उर्वशी रौतेला ने इस बार मिस यूनिवर्स 2021 के कंटेस्ट का जज किया। पंजाब के चंडीगढ़ की रहने वाली हरनाज संधू पेशे से एक मॉडल है। 21 साल की हरनाज ने मॉडलिंग व कई पेजेंट में हिस्सा लेने और जीत हासिल करने के बावजूद भी पढ़ाई पर पूरा ध्यान दिया। हरनाज ने साल 2017 में मिस चंडीगढ़ का खिताब जीता था। इसके बाद उन्होंने Miss Max emerging star India का खिताब अपने नाम किया। ये दो प्रतिष्ठित खिताब अपने नाम करने के बाद हरनाज ने मिस इंडिया 2019 में हिस्सा लिया और तब वह टॉप 12 तक पहुंची थी। मॉडलिंग के साथ साथ हरनाज एक्टिंग में भी कदम रख चुकी है। हरनाज के पास दो पंजाबी फिल्म यारा दिया पू बारा और बाई जी कुटांगे है। हरनाज भारत की तीसरी मिस यूनिवर्स है। साल उन्नीस सौ चौरानवे में सुष्मिता सेन ने भारत का प्रतिनिधित्व किया था। वह उन्होंने इस ताज को हासिल किया था। वहीं साल 2000 में लारा दत्ता ने इस ताज पर अपना नाम दर्ज किया था। ओमिक्रॉन से दहशत में आई दुनिया के लिए राहत भरी खबर है। कोरिया के शोधकर्ताओं ने ओमिक्रॉन वेरिएंट की पहचान के लिए मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक टेक्नोलॉजी विकसित किया है। दावा किया जा रहा है कि 20 मिनट में ही पता चल जाएगा कि व्यक्ति वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित है या नहीं। यह शोध हाल ही में पूरा हुआ है। हालांकि अभी इसको दुनिया भर में पहुंचने में वक्त लग सकता है। केमिकल इंजीनियरिंग विभाग के प्रोफेसर ली जंग वुक के नेतृत्व में एक रिसर्च टीम ने मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक टेक्नोलॉजी विकसित की है, जो केवल 20-30 मिनट में ओमिक्रॉन वेरिएंट का पता लगा सकती है और इसका परिणाम ऑनलाइन जारी होगा। नई विकसित तकनीक में डीएनए और आरएनए को सीक्वेंस करने की प्रक्रिया नहीं है, बल्कि मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक टेक्नोलॉजी है। मौजूदा तकनीक केवल वायरस के कुछ ही चीज़ों का पता लगा पाती है, लेकिन मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक टेक्नोलॉजी को न्यूक्लिक एसिड बाइंडिंग रिस्पॉन्स का कारण जानने के लिए डिजाइन किया गया है, ताकि जब कोविड 19 आरएनए मौजूद हो तभी इसका जल्द से पता लगाया जा सके। कोरिया में रोग नियंत्रण और रोकथाम केंद्र कोविड 19 वेरिएंट का पता लगाने के लिए फिलहाल तीन तरीकों का उपयोग कर रहा है, जिसमें कुल genome sequencing, target DNA analysis और आरटीपीसीआर जांच शामिल है। दक्षिण अफ्रीका की पुलिस एजेंसियां कोविड 19 के प्रमुख शोधकर्ताओं के खिलाफ खतरों की जांच कर रही है, जिसमें वह टीम भी शामिल है जिसने सबसे पहले कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट की पहचान की थी। दक्षिण अफ्रीकी पुलिस सेवाओं के राष्ट्रीय प्रवक्ता विष्णु नायडू ने बताया कि राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा के कार्यालय को एक धमकी भरा पत्र मिलने के बाद डराने धमकाने के मामले की जांच की जा रही है।
जिनमें कई प्रमुख कोविड 19 शोधकर्ताओं का उल्लेख किया गया था, जिनमें प्रोफेसर टूलियो डी ओलिवेरा भी शामिल थे। बता दें कि प्रोफेसर टूलियो डी ने उस टीम का नेतृत्व किया जिसने दुनिया भर में तबाही मचाने वाले ओमिक्रॉन वेरिएंट की खोज की घोषणा की थी। ओमिक्रॉन वेरिएंट की खोज की घोषणा करने के लिए प्रोफेसर टूलियो सोशल मीडिया पर आलोचना के घेरे में है, क्योंकि ओमिक्रॉन की वजह से ब्रिटेन और अमेरिका द्वारा कुछ घंटों के भीतर तत्काल यात्रा प्रतिबंध लगा दिया गया। ओमिक्रॉन वेरिएंट से क्रिसमस और नए साल के जश्न को लेकर दक्षिण अफ्रीका के पर्यटन क्षेत्र को अपूरणीय क्षति हुई है। डी ओलिवेरा स्टेलनबोश विश्वविद्यालय में काम करते हैं। वहां की सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। विश्वविद्यालय के प्रवक्ता मार्टिन विल्जोइन ने कहा कि यह खेदजनक है कि वैज्ञानिक जो इसे निष्कर्षों को ज्ञात करने के लिए अपने वैज्ञानिक और नैतिक कर्तव्य के रूप में देखते हैं, उन्हें अब निशाना बनाया जा रहा है। इटली के एक द्वीप पर लाखों लोगों को जिंदा जलाए जाने का दावा किया जा रहा है। इटली के वेनिस और लीडो के बीच इस जगह का नाम है पोवेग्लिया द्वीप। यह द्वीप वेनेशियन खाड़ी में स्थित है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस द्वीप का इतिहास 16वीं शताब्दी से जुड़ा है, जब इटली में प्लेग महामारी फैली थी। पोवेग्लिया द्वीप पर प्लेग के मरीजों को रखा जाता था। यह महामारी लगातार बढ़ती ही जा रही थी और शासकों के हाथ से बाहर हो चुकी थी। कहा जाता है कि प्लेग पर काबू पाने के लिए शासकों ने इस द्वीप पर करीब एक लाख साठ हजार लोगों को जिंदा जलाने का हुक्म दे दिया था। जलाने के बाद सभी के शवों को इसी द्वीप पर दफना दिया गया। इसके बाद से ही आसपास के लोग इस द्वीप को शापित और भूतहा मानते हैं। माना जाता है कि यह मारे गए लोगों की आत्माएं यहाँ भटकती है। इतना ही नहीं, कुछ ने तो अजीबोगरीब आवाजें सुनने का भी दावा किया है। प्लेग के बाद एक बार फिर महामारी के पोवेग्लिया द्वीप पर दस्तक दी और यहाँ काला बुखार नामक बीमारी फैल गई। वैज्ञानिक अभी तक यहाँ लगातार फैल रही महामारियों के रहस्य को सुलझा नहीं पाए हैं। बाद में वहाँ मानसिक रोगों का एक अस्पताल भी बनाया गया था। हालांकि इस अस्पताल को 1960 के दशक में बंद कर दिया गया। इसके बाद से लोग वहां नहीं जाते। इटली की सरकार ने इस द्वीप पर पर्यटकों की एंट्री को बैन कर रखा है। वर्तमान में यहाँ करीब 100 परिवार रहते हैं, लेकिन किसी बाहरी का यहाँ आना मना है। अमेरिका का मशहूर मिलिट्री एयरबेस एरिया 51 एक बार फिर सुर्खियों में है। गत 8 दिसंबर को 36 साल के मैथ्यू हैनकॉक नामक व्यक्ति सुरक्षा घेरों को तोड़ते हुए अपनी कार से लास वेगास के मैककरन इंटरनेशनल एयरपोर्ट में जा घुसा। एयरपोर्ट के बाहरी और भीतरी सिक्योरिटी बैरियर्स को तोड़ने के बाद उसने अपनी कार एक विमान के पास रोक दी। खबरों की माने तो हैनकॉक की मंशा दरअसल एक प्लेन को चुराने की थी।
रिपोर्ट के मुताबिक हैनकॉक ने अटलांटिक एविएशन के कर्मचारियों को धमकाया, कहा, मेरे पास एक बम है और मैं इस जगह को उड़ा दूंगा। इसके बाद वह वापस अपनी कार में बैठा और आगे बढ़ गया। इस दौरान हैनकॉक नकाब पहने हुआ था। आनन फानन में पुलिस हरकत में आई और तत्काल हैनकॉक की गाड़ी को रोककर उसे हिरासत में ले लिया गया। हिरासत में लिए जाने के बाद हैनकॉक ने बताया कि वह एक प्लेन चोरी करना चाहता था और एलियंस को देखने के लिए एरिया 51 जाना चाहता था। पुलिस ने जब कार की तलाशी ली तो उन्हें एक नकली बम बरामद हुआ, जो आग बुझाने वाले यंत्र के ऊपर तारों को लपेटकर बनाया गया था। हैनकॉक ने अधिकारियों को भी बताया कि वह एलियंस को देखने के लिए एरिया 51 के लिए उड़ान भरना चाहता था, इसलिए यह हरकत की। उसके पास इसके सिवा और कोई चारा नहीं था। एलियंस की मौजूदगी का प्रमाण वह पाना चाहता था, क्योंकि एलियंस हमेशा से कौतूहल के केंद्र बने हुए हैं।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।